नमस्कार, आप देख रहे हैं Election Cafe. मैं अश्विनी कुमार सिंह। आज हमारे साथ मेहमान हैं विचित सर, सुमित सर और पूर्णेंदु जी। आप सभी का स्वागत है। काफ़ी दिनों से कमेंट में भी आ रहा था कि हम बिहार की बात क्यों नहीं कर रहे हैं, और विचित सर अभी हाल ही में बिहार से होकर आए हैं, तो ग्राउंड रिपोर्ट विचित सर बताएंगे और विशेषर जो विशेष बात क्या है वो सुमित सर बताएंगे, और हम दोनों सहायक हैं इन दोनों के। <laughs> तो चर्चा ये है कि नीतीश कुमार, बताया जा रहा है कि नाराज़गी भी है क्योंकि करीब एक महीने ज़्यादा हो गया नई सरकार बने, आठ ही मंत्री, उसके बाद मंत्रिमंडल का गठन नहीं हो पा रहा है, चुनाव की नज़दीक, चुनाव की डेट नज़दीक आ रही है, अलायंस को लेकर कोई बातचीत नहीं हुई है, जेडीयू और बीजेपी के बीच में कितना मिलने वाला है, हमको कितना है, बातें चल रही हैं लेकिन अभी तक कुछ धरातल पर नहीं दिख रहा है। इस बीच तेजस्वी यादव एक यात्रा कर रहे हैं, यात्रा में काफ़ी भीड़ देखी जा रही है, उम्मीद ये जताया जा रहा है कि कुछ ये परिवर्तन के क्या साइन हैं, इतनी भीड़ जो आ रही है। तीन तारीख को एक उनकी बहुत बड़ी रैली भी है इंडिया गठबंधन की, जिसको महागठबंधन की रैली भी कहा जा रहा है। विचित सर, सवाल ये है कि एक सर्वे भी आया है, उसमें कहा गया कि टोटल पाँच सीट इंडिया गठबंधन को मिल सकती है। पिछली बार मिले था एक, इस बार पाँच, तो आप सोच सकते हैं कितने परसेंट का जंप है। तो क्या बिहार इस बार एक डेंट बीजेपी को दे सकता है इंडिया एनडीए गठबंधन को?
अगर अगर बीजेपी या एनडीए को चार सीटों का नुकसान हो रहा है तो ये नुकसान बीजेपी से ज़्यादा ऐसा लगता है कि नीतीश कुमार से हो रहा है। मैं पाँच तीन चार दिन रहा और वहाँ पर मेरी कुछ बीजेपी के नेताओं से भी बातचीत हुई। उन सब लोगों को एक बात लग रही है कि नीतीश कुमार से गठबंधन नहीं करना चाहिए था। बीजेपी अपने दम पर लड़ती तो इससे बेहतर करती। नीतीश कुमार के पास न तो वोट है, न उनकी कोई छवि है और न ही उनको लेकर के कोई साख है, तो इस स्थिति में वो नुकसान दे सकता है। ये तो साफ बीजेपी के जो स्थानीय नेता हैं उन लोगों की बातों से ये लग रहा है।
तो फिर जोड़ा क्यों, लिया क्यों साथ?
देखिए, बीजेपी में कार्यकर्ता, ये बात सही है कि कहने के लिए तो है कि वो कार्यकर्ताओं की पार्टी है, कोई कार्यकर्ता उठ करके अचानक मोहन यादव की तरह या फिर भजन लाल शर्मा की तरह मुख्यमंत्री बन सकता है, लेकिन फिर भी वो एक केंद्रीकृत पार्टी है, सेंट्रलाइज्ड पार्टी है।
हम्म
तो सेंट्रलाइज्ड पार्टी में आखिरकार आला कमान ही तय करता है। जैसे आज से 40 साल पहले कांग्रेस में सिर्फ आला कमान तय करता था, सुबह कोई मुख्यमंत्री होता था, शाम को बदल जाता था। हालांकि इस सरकार में उस तरह से नहीं है जितना उस समय था। उस समय मुख्यमंत्रियों की स्थिति ये थी कि कुर्सी कोई यहाँ पर पड़ी है, आप उठा करके दूसरी जगह रख दें, उससे बेहतर नहीं होती थी। खासकर राजीव गांधी ने सबसे ज़्यादा ये काम किया था उस समय में। आज की स्थिति ये है कि बिहार में ऐसा लगता है कि केंद्रीय नेतृत्व ने राज्य स्तर के नेताओं से एक दो लोगों से बातचीत की होगी और जो कुछ ध्वनि बिहार की राजनीति से निकल रही है उसमें ये लग रहा है कि उनसे सलाह नहीं मांगी गई, उनको निर्देश दिया गया।
नीतीश जी।
आदेश तो नहीं कहूँगा, लेकिन निर्देश तो ज़रूर दिया गया कि भाई आप नीतीश बाबू आ गए हैं, हम दरवाज़ा भले बंद रखे हुए थे लेकिन हमने खोल दिया है और आ रहे हैं तो आप उनका स्वागत करिए, उनके लिए पालकी सजाइए, और पालकी सज गई।
हाँ।
लेकिन इसके बाद क्या? इसके बाद सबसे बड़ी बात यह है कि इस चीज़ को अगर हम ये सोचें कि नीतीश कुमार नहीं समझते होंगे तो ऐसा नहीं है, क्योंकि नीतीश कुमार एक ऐसे नेता हैं जो बिहार की राजनीति में तीसरे नंबर की ताकत होकर हमेशा पहले नंबर की कुर्सी पर विराजमान है पिछले 19 साल से।
हमेशा। जी।
वो उनसे ताकतवर आरजेडी है, उनसे ताकतवर बीजेपी है और दोनों बारी बारी से उनके सत्ता की पालकी को ढो रहे हैं। तो उस नीतीश कुमार, वो नीतीश कुमार अगर बीजेपी के साथ गए हैं, जिस बीजेपी के साथ चुनाव लड़कर 2020 में वो अपनी सीटें गंवा चुके हैं और सबसे कमज़ोर हो चुके हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि नीतीश कुमार को पता नहीं होगा कि ये बीजेपी हमें फिर से डेंट लगा सकती है, ये उनको पता होगा, लेकिन फिर भी वो गए और बीजेपी उनकी पार्टी को तो जस का तस छोड़ दी है उनके 43 के भाग्य भरोसे, लेकिन लालू की पार्टी को, तेजस्वी की पार्टी के विधायकों को जिस तरह से तोड़ रही है, जिनमें से कि एक विधायक मेरे गांव के बिल्कुल बगल वाली विधान, मेरे विधानसभा सीट के बिल्कुल बगल की विधानसभा सीट से हैं, उनको देख करके तो ऐसा कुछ दिनों पहले ही उनको पार्टी का प्रवक्ता बनाया था आरजेडी ने, उनको देख करके तो यह लगता था कि आ, हो सकता है कि सूरज पूरब की जगह पश्चिम से उग जाए, लेकिन वो आरजेडी छोड़कर बीजेपी में नहीं जाएंगी।
पता है। हम्म। आरजेडी हाँ।
<laughs> लेकिन वो वही बात है कि
सब मौका परस्ती है।
मेरा ईमान मुझसे क्या पूछती हो मुन्नी, शिया के साथ शिया हूँ, सुन्नी के साथ सुन्नी, तो जिधर से मौका मिले उधर चले गए, ये उस तरह से चले गए। और दूसरा इसका फलक है जो आपने प्रारंभ में ही कहा कि तेजस्वी यादव की 3 तारीख को रैली है, रैली में भीड़ उमड़ेगी, इसलिए उमड़ेगी कि बिहार में जो लालू यादव या तेजस्वी यादव का कोर वोट है वो बहुत अग्रेसिव है, वो वोकल है और वो अपने नेता के लिए जहाँ भी बुलाया जाता है जाता है।
अच्छा।
जैसे जब लालू जब राहुल गांधी अभी पदयात्रा कर रहे थे, न्याय यात्रा, तो उनके न्याय यात्रा बिहार के आखिरी छोर पर जिस गांव में हुआ वो मेरे गांव से मुश्किल से 20 किलोमीटर की दूरी पर है और वहाँ पर कांग्रेस न्याय यात्रा कांग्रेस की थी, लेकिन कांग्रेस का कोई नाम लेवा नहीं था, जो भीड़ थी वो तेजस्वी यादव की थी और वहाँ नारे तेजस्वी यादव के लग रहे थे, क्योंकि राहुल गांधी इंडिया ब्लॉक के हैं, सबसे बड़ी पार्टी के हैं, लेकिन सारा असर तेजस्वी का था।
हम्म।
अब वो तेजस्वी का असर अगर एक चुनावी सर्वे में ये है कि वो पाँच सीटें मिल रही है इंडिया ब्लॉक को, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये सर्वे सही होता है तो जब एक वाले को जिसको पिछली बार एक मिला हो उसको अगर इस बार पाँच मिलने के आसार दिख रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि वो बढ़त पर है और वो पाँच एक्सेलरेट करके और आगे जा सकता है।
हाँ।
ये एक विपक्ष के लिए मतलब प्राणवायु दे सकता है, बस इतना ही है।
मेरे लिए कुछ बचा नहीं, सब तो उन्होंने बोल दिया।
नहीं नहीं आपके लिए
प, प, इतना लंबा बोला विचित्र जी ने आज कि कै, कि कैफे में पूरा का पूरा डिनर हो गया।
एक, एक चीज मिस कर गए। एक चीज देखिए, तीन, तीन, तीन मार्च की रैली की बात हो रही है, लेकिन उससे एक दिन पहले दो मार्च को तो मोदी जी भी जा रहे हैं बिहार और तमाम प्रोजेक्ट्स की घोषणा भी करने की बात है और सभा भी होगी उनकी।
वैसे भी डिनर में कुछ खाना नहीं चाहिए
तो दो रैलियां बैक टू बैक, एक मोदी जी की दो मार्च को, फिर तेजस्वी की जो है तीन मार्च को। तो
अब अब कुछ नहीं बचा मेरे लिए।
नहीं नहीं सुमित सर आपके लिए
ये रैली वाली में बोलने वाला था, इन्होंने वो भी बोल दिया, अब मैं क्या बोलूं?
नहीं, नहीं, मैं बोल रहा हूँ कि इस पे आपको बोलना है।
वो आपके लिए सवाल पूछा है।
सुमित सर अरे आप आप इसमें ये जोड़ दीजिए पी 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 पीके फैक्टर क्या है उस वहाँ पे?
मैं मैं हाँ बोलो। हाँ मैं जो बताइए, आप ही बताइए।
पीके फैक्टर है इस समय लोकसभा में या कुछ भी नहीं है?
ना ना, पीके तो चुनाव लड़ नहीं रहे पीके, लेकिन माहौल बना रहे हैं और जो उनके इंटरव्यूज़ यात्राएं हो रही हैं उसको देख के समझ में आता है कि प्रशांत किशोर जो हैं उन्होंने निशाने पर नीतीश कुमार को लिया हुआ है। उन जितना निशाने पे उनके एक ज़माने में लालू यादव होते थे, मेरे ख्याल से लालू यादव और आरजेडी नंबर दो पे चली गई है। एकमात्र उनका एजेंडा जो मैं समझ पा रहा हूँ यहाँ से बैठ के प्रशांत किशोर को, कि वो नीतीश कुमार और नीतीश कुमार की पार्टी में जो वैक्यूम क्रिएट हो रहा है नंबर टू के लिए, उसको किसी तरीके से कब्जा कर लेना चाहते हैं। वो ऑलमोस्ट नंबर टू बन ही गए थे, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट थे, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, और नंबर टू की उपाधि मिली हुई थी, तो वो जो काम वहाँ अंदर रह के नहीं कर पाए, मुझे लगता है कि उनको ये दिख रहा है कि आज नहीं तो दो साल के बाद, पाँच साल के बाद, नीतीश कुमार के बाद जेडीयू में कौन, और नीतीश कुमार का जो वोटर है, जो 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 सुशासन के नाम पर, जाति के बाद वोट नहीं कर रहा हूँ, जो सुशासन के नाम पर उनको वोट करता आया था 2005 से लेकर 10 का जो वोटर था, जो जो उस वक्त में इक्कीस साल का हुआ था, उस तरह के वोटर को कैपिटलाइज करने के लिए अपने साथ, क्योंकि खुद तो वो जाति से ब्राह्मण है और बिहार में ब्राह्मण मुख्यमंत्री होगा ये समझना बहुत मुश्किल है मेरे लिए।
हम्म हाँ वो कहाँ हाँ।
दिल्ली में बैठ के जितना मैं विचित्र जैसे मित्रों से मिलता हूँ, बिहार से जो आते हैं इनसे जो समझ पाता हूँ, तो ये आसान काम नहीं है।
ब्राह्मण ही नहीं, सवर्ण मुख्यमंत्री का भी होना बड़ा मुश्किल है।
हाँ, सवर्ण का भी बहुत मुश्किल, बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं आप पूर्णेंदु। तो ऐसे में पीके अपनी नई कॉन्स्टिट्यूंसी को डेवलप कर रहे हैं, वो बिहार का जो चुनाव होगा विधानसभा का, उसकी तैयारी ज़्यादा कर रहे हैं, क्योंकि तेजस्वी के सामने कौन, एक भाई तेजस्वी की उम्र अभी पैंतीस चालीस साल के आसपास है, तो ये भी पचास के अंडर में है पीके, तो उनको लगता है कि भाई वैक्यूम है पूरा लीडरशिप के बाद, लालू नीतीश के बाद कोई बड़ा लीडर बिहार में है नहीं, बीजेपी ने कोई लीडरशिप तैयार नहीं की, सुशील मोदी तैयार हो रहे थे तो वो भी उसी एज ग्रुप के हैं, इसीलिए बीजेपी अब सम्राट चौधरी के नाम पर चल रही है, जो सम्राट भी फिफ्टी के अंडर में आते हैं, तो उनको दिखता है कि सम्राट चौधरी उस तेजस्वी वाली जो ब्रैकेट है ना उसको उसको चैलेंज कर सकते हैं। तो ये तो रही बात वो। जहाँ तक रही क्या होगा बिहार में, नीतीश कुमार क्या होगा, रैलियों में क्या होगा? आ, सोशल मीडिया भरा पड़ा है। सोशल मीडिया पर तो यहाँ तक लिखा गया, किसी माननीय ने लिखा है कि मुख्यमंत्री एक हफ्ते के लिए बाहर जा रहे हैं और एक हफ्ते बाद जब लौटेंगे तो सरकार बदल चुकी होगी। अब इसमें आधी बात तो बिल्कुल सच है कि मुख्यमंत्री एक हफ्ते के लिए उनको लंदन जाना है, उनका वहाँ साइंस सिटी का टूर है। अभी आपको याद भी होगा दो तीन दिन पहले उन्होंने एक साइंस म्यूजियम में बैठ के चश्मा वश्मा लगा के उन्होंने और सम्राट चौधरी ने बड़ी अच्छी वीडियो फोटो भी आया प्लानिटोरियम में, इनफैक्ट तारामंडल में जाके उन्होंने फिल्म विल्म भी देखी, तो अपने आप को साइंस और यूथ के करीब दिखाने की कोशिश नीतीश, हाँ इंजीनियरिंग के विद्यार्थी रहे नीतीश कुमार इस कोशिश में लगे हुए हैं।
इंजीनियरिंग के विद्यार्थी रहे हैं,
तो एक तो ये एक तो ये बात है। लेकिन आ, आ, लगातार जिस तरीके से आ, इंडिया ब्लॉक के विधायक टूट टूट के इधर आ रहे हैं, आज नीतीश जी का बर्थडे भी है भाई, उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। नीतीश कुमार को हम पांचों की, चारों की तरफ से, पांचवें हमारे साथी सुधीश हैं, हम पांचों की तरफ से जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं इस मौके पे बोल देना चाहिए। लेकिन आ, क्या नीतीश जी आ, बने रहेंगे उस तरफ? मुझे तो अभी ऐसा नहीं लग रहा है कि वो फिर से पलटेंगे, अभी नहीं लग रहा है इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ। हम जब ये शाम को दो एक मार्च को शाम को जब हम इसकी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं पाँच बजे के आसपास, तब तक तो नहीं लग रहा है। लेकिन राजनीति में हर चीज़, हर पल चीज़ें बदलती है, एक रात ही काफ़ी होती है चीज़ें बदल देने को। नीतीश कुमार ने, किसी ने सोचा था कि हम मतलब 28 जनवरी को बीजेपी के साथ गए, मुख्यमंत्री बने, आज एक मार्च आ गया, अब तक कैबिनेट एक्सपेंशन नहीं हुआ। एक बार जो बन के रह गए चार पांच मंत्री, वही मंत्री बने हुए हैं। उसके बाद अब तक पोर्टफोलियो काम कैसे चल रहा है, कौन बना रहा है, इसीलिए इन तरह की इस तरह की अटकलों को बल मिल रहा है कि क्या नीतीश कुमार नाराज चल रहे हैं, क्या नीतीश और बीजेपी में अभी भी सामंजस्य की कमी है, क्या नीतीश फिर से पलटी मार सकते हैं। तो जो कल रैली होने वाली, जिसका जिक्र अभी पूर्णेंदु कर रहे थे, उस रैली में प्रधानमंत्री के सामने नीतीश कुमार क्या बोलते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। नीतीश कुमार ने, आपको याद दिलाता हूँ, एक महीने पहले ले जाता हूँ, जब तेजस्वी मंच पर बैठे हुए थे, उनके सामने उन्होंने कर्पूरी ठाकुर को लेकर जो भारत रत्न मिला था, उसके बाद जो भाषण दिया, उसमें जिस तरीके से पीछे मुड़ के देखे और वो कमेंट किया उन्होंने, मुझे एग्जैक्टली कोट याद नहीं है, हाँ वंशवाद पर,
वंशवाद पर कि उन्होंने कभी वंशवाद नहीं किया कर्पूरी ठाकुर ने, और मैं भी नहीं करता हूँ।
हाँ। हाँ। हाँ।
और वंशवाद के जो तमाम राजनीति के चेहरे हैं वो लोग क्या कर्पूरी ठाकुर को समझेंगे, ये उनकी भाषा थी।
तो नीतीश कुमार नीतीश कुमार फिदाइन मोड में थे, अब फिदाइन मोड में अभी भी चल रहे हैं क्या, ये कल पता लगेगा जब पीएम के साथ मंच साझा करेंगे।
हाँ,
अब पीएम की रैली एक बार कैंसिल हो चुकी है, ये कैंसिल पोस्टपोन होके पोस्टपोन होके हो रही है सरकार बनने के बाद, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। बीजेपी और जेडीयू के अंदर कितना आपस में भरोसा है एक दूसरे पर, क्योंकि भरोसे की वजह से पिछली बार 40 में से उनतालीस जीते थे।
इस बार अगर भरोसे में कमी है तो वो जो सर्वे आप इसका जिक्र कर रहे थे शुरुआत में कि पाँच सीटें इंडिया को दिखाई दे रही हैं, वो खप, अगर नुकसान किसी का भी हो, अंततः मोदी का नुकसान हो रहा है, उस आंकड़े का नुकसान हो रहा है जिन्होंने एनडीए को 400 पार या बीजेपी को 370 पार दिखाया है, अ, अ, वो नुकसान वहाँ होगा। तो नीतीश कुमार क्या करेंगे? नीतीश कुमार के मतलब मोदी जी के इस, इस बहुत बड़ी जो उन्होंने एक, एक रेखा खींची है कि 370 हमको लेके आना है, 400 हमको लेकर आना है, तो नी-, नीतीश कुमार को समझ में आ रहा है कि मैं एक इम्पोर्टेंट फैक्टर हूँ, मेरे बगैर वो नहीं हो सकता है।
हाँ।
पिछली बार मैं साथ में था तो 17 में से 16 जीता था, तो अगर मेरे को 17 से घटा के आप 12 पर 13 पर लेकर आने वाले हैं तो मैं इतनी आसानी से नहीं मानने वाला हूँ। तो कल की रैली में क्या केमिस्ट्री होती है दोनों बड़े नेताओं के बीच, वो बड़ा क्रिटिकल है।
सही बात है, जैसा सुमित सर ने कहा कि वो 400 मिशन जो है वो बिहार बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट है उसमें, क्योंकि 40 में लास्ट टाइम 39 जीते थे, सिर्फ एक सीट कांग्रेस के खाते में आई थी। अब सवाल है कि जो पलटी इधर से उधर हुई है इस बीच, तो जेडीयू की जो अपनी खासियत है नीतीश कुमार की और उनकी पार्टी की, कि ये दोनों पक्ष में फिट हो जाते हैं। 2015 में जब वो बीजेपी से हट करके जब इनके साथ लड़े आरजेडी के साथ, तो बहुमत मिला। फिर 2020 में जब इनके साथ लड़े बीजेपी के साथ, तो भी इनको बहुमत मिला। तो एक पार्टी ऐसी है जिनके समर्थकों को शायद बहुत दिक्कत नहीं है, वो उधर जाए तो उधर भी चले जाएंगे, इधर जाए तो इधर भी चले जाएंगे, और वोट भी एक दूसरे को ट्रांसफर कहीं ना कहीं होते हैं, कम ज़्यादा ठीक है, लेकिन बहुमत आता है। मतलब कि जेडीयू एक एक्सेप्टेड पार्टी है कि वो चाहे वो मतलब अ, समाजवादी धड़े के साथ मिले तो भी ठीक है, और या जो हम so called right wing party कहते हैं, nationalist right wing party BJP, उसके साथ भी फिट है। तो नीतीश की अपनी ये खूबसूरती है, उनकी ये खासियत है राजनीति की, कि वो केमिस्ट्री नहीं अर्थमेटिक वाला मामला है कि मतलब वो जहां जाएंगे तो उतना वो जोड़ देंगे, हाँ वो प्लस कर देते हैं।
वो प्लस कर देते हैं। वहाँ पे बिहार की राजनीति में बड़ी खास बात है कि एक खेमा बटा हुआ है कि ये पूरा का पूरा वोटर बीजेपी का है और ये पूरा का पूरा वोटर आरजेडी का है। अब वहाँ कांग्रेस ऑलमोस्ट खत्म के बराबर है। नीतीश कुमार एडिशन है, वो यहाँ जुड़ते हैं तो इसके इस खा-, खांचे को बढ़ा देते हैं, यहाँ जुड़ते हैं तो इस खांचे को बढ़ा देते हैं, तो वो बराबरी बराबरी पे चलते हैं 20 से 24% के बीच में, और उनके जो 5 6 7% है वो इसके साथ जुड़ेंगे तो यहाँ 30-31% कर देते हैं, वहाँ जुड़ते हैं तो वहाँ 32-33% कर देते हैं। ये पूरा खेल है।
तो यही, यही जो विचित्र सर भी कह रहे थे ना कि तीसरे नंबर की पार्टी होकर के भी सीएम क्यों, तो यही उनकी खासियत है, इसीलिए वो अभी तक सर्वाइव कर रहे हैं। हालांकि जो पीके की बात आपने की कि वो जो लगातार हमले कर रहे हैं, उनका कहना है कि अगले विधानसभा चुनाव में 20 सीटें से ज़्यादा अगर इनको मिल गया तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा, और बहुत ज़्यादा हमलावर हैं।
मतलब पीके ने राजनीति में क्या किया है जो वो छोड़ देंगे? मेरा पीके से सवाल है, पीके राजनीति छोड़ देंगे, ये भाई, म-, म-, मैं मतलब ये पीके तो हमारे हम, हम सब जानते हैं उनको, पर प्रशांत किशोर जी ने आज तक कौन सा चुनाव लड़ा है?
नहीं, काम छोड़ देंगे। उन्होंने साफ साफ उन्होंने साफ साफ इंटरव्यू में कहा है कि मैं विधान अगला विधानसभा चुनाव जीत के विधायक बनूंगा।
हाँ बनेंगे ना, जब बन जाएंगे तब किसी को भगाएंगे ना।
अभी आज आज की डेट में नीतीश कुमार ने इस देश की या बिहार की राजनीति में सेवेंटीज से लेके आज तक चालीस, तीस, चालीस, पचास साल का कंट्रीब्यूशन है उनका, चाहे सक्सेसफुल हो चाहे फेलियर हो, पर नीतीश कुमार को बिहार के सबसे सफल मुख्यमंत्री में जब भी लिस्ट बनेगी तो उनका 2005 से 2010 का जो कार्यकाल है वो बेस्ट कार्यकालों में से माना जाएगा एक बिहार के तमाम मुख्यमंत्रियों का।
सबसे लंबे समय के लिए माना जाए।
प्रशांत किशोर ने क्या किया है?
चुनाव जितवा नीतीश कुमार को।
किसको? मैं क्या, अगर प्रशांत किशोर चुनाव जितवा सकते हैं तो आके जितवा दें किसी ऐसी पार्टी को जो कहीं अस्तित्व में नहीं रहती, पासवान के साथ जो जितवा के दिखाते हैं।
पंद्रह
मतलब उस वो पूरा का पूरा खेल अर्थमेटिक्स का, जो बात पूर्णेंदु कर रहे थे। सॉरी जी, कुछ और बोलना चाह रहे हैं।
तो एक अब वो मूल सवाल पे आते हैं कि जो तेजस्वी की बात है कि लोकप्रियता, लोकप्रियता जो बढ़ रही है, खासकर इस सरकार के गिरने के बाद तेजस्वी को जो सिंपैथी मिली है रोजगार के सवाल पर, नौकरियों के सवाल पर, और सभाओं में जो भीड़ दिख रही है, और वो भीड़ सामान्य भीड़ नहीं है, उस भीड़ में ऊर्जा है, वो जुटाई हुई भीड़ उतनी नहीं लगती है, क्योंकि देर रात दो बजे तक लोग खड़े हैं सड़कों के किनारे, तो ये कुछ कहता है। ये आप जुटा जुटा के किसी को रात को बारह एक बजे दो बजे नहीं, नहीं खड़ा कर सकते। अब सवाल क्या है कि भी वो जो समर्थन दिख रहा है, लोकप्रियता है, क्या वो सीटों में कन्वर्ट होगी? एक बड़ा सवाल है जिसका जवाब शायद अभी हम नहीं दे सकते। अ, थोड़ा सा तो विचित्र सर घूम के आए हैं तो उनको थोड़ा बहुत आइडिया लग रहा होगा कि भी लोकसभा में कन्वर्ट होगा कि नहीं होगा, लेकिन मुझे एक चीज़ लगती है कि लोकसभा में ना भी हो, विधानसभा में बहुत चीज़ें इस बार अगले विधानसभा चुनाव में अलग होंगी। अब आप देखिए कि तेजस्वी जो पुरानी आरजेडी की पॉलिटिक्स थी उसमें कुछ ऐड कर रहे हैं। वो क्या बीजेपी की, आरजेडी को क्या कहते थे, एमवाई की पार्टी है। उन्होंने क्या कह दिया, माई नहीं हम बाप की भी पार्टी हैं, बी ए ए पी, बहुजन अगड़ा आधी आबादी और पी से पुअर। तो अपनी पॉलिटिक्स को रीडिफाइन करने की कोशिश कर रहे हैं, यंग लोगों में जा रहे हैं। मुझे लगता है कि वो एक पहचान बनाने की कोशिश है कि हम सिर्फ एक कास्ट जो दो, दो कास्ट से हमें जोड़ के देखा जाता था, अब हम उससे उठ रहे हैं और हम नौकरी की बात करने वाले लोग हैं, अपना फेस चेंज कर रहे हैं। और विधानसभा 2020 में जो समर्थन मिला आरजेडी को, इतनी अच्छी सीटें आई, वो कम नहीं थी।
और इसीलिए ना अभी जब जब संबंध टूटे, आरजेडी अलग हुई जेडीयू से, हमको नहीं भूलना चाहिए, तो जो बहुत ही संभली और संयमित प्रतिक्रिया तेजस्वी की तरफ से आई।
अरे वो तो हाँ, विधानसभा के भीतर भी बाहर भी।
तेजस्वी ने भीतर भी और बाहर भी बहुत ही अच्छा भाषण दिया दोनों जगह पर। और मुझे जो सबसे अच्छी बात लगी, हाँ, और मुझे जो मुझे पॉजिटिव चीज़ दिखाई दी उस उनकी बातचीत में कि हमने रोज़गार का वादा पूरा किया, हमने रोज़गार दिलवाया, हमने इस सरकार से काम करवा दिलवाया जो सरकार बना करती थी कि कहाँ से आएंगे रोज़गार, कैसे पैदा होंगे, तो जब से हम जुड़े हमने करा के दिखाया।
और 34 साल उम्र है उनकी मात्र।
तो रोज़गार की जो पिच है, जो आप भीड़ बोल रहे हैं ना, वो भीड़ दो वजह है। रोज़गार की पिच जो कि यूथ को चाहिए आज की डेट में, जो कि बहुत बड़ा मुद्दा है बिहार की बिहार में। और दूसरा जो बात विचित्र जी बोल रहे थे कि उसका वोटर वोकल है। यादव जो होता है, वो यादव वोकल वोटर होता है और डंडा मार के सामने आता है, हटो हटो हटो, बाहर निकालो बाहर निकालो, मतलब यही मैं वो बड़ा बाहुबली और मार्शल टाइप की कॉम है, वो मार्शल टाइप की कॉम है, अपने आप को छुपाता नहीं, दिखाता नहीं।
यूपी में भी वही है। इसलिए अखिलेश का भी देखिए आप यही।
इसीलिए आप देखिए क्या हुआ है, मैं चाहूंगा सुधीश को, सुधीश इस पर जूम इन करो।
इसको दिखाओ, इस पोस्टर को। नीतीश कुमार के दफ्तर के बाहर ये पोस्टर लगे, नीतीश मतलब रोजगार मतलब नीतीश कुमार।
रोजगार मतलब नीतीश कुमार,
तो रोजगार मतलब नीतीश कुमार के पोस्टर अगर जेडीयू दफ्तर पे लग रहे हैं तो ये तेजस्वी का प्रेशर है, ये आरजेडी का प्रेशर है कि आरजेडी इस चीज़ को कैपिटलाइज कर रही है, जबकि मुख्यमंत्री तो मैं था, सरकार हमारी थी, हमने दिए मुख्यमंत्री, जो भी जो भी जो भी पर्चे मुख्य नौकरियां बटी, लाख दो लाख पाँच लाख, मुझे नंबर नहीं याद है, इस तरह के पोस्टर लगाए गए हैं। एक और पोस्टर देखिए, अब वो क्या कर रहे हैं नीतीश कुमार, परिवारवाद पर हमला कर रहे हैं बीजेपी की तरह। ये एक और पोस्टर है, पूरा बिहार हमारा परिवार, पूरे बिहार को हमारा परिवार कह रहे हैं। तो नीतीश कुमार दो तरीके से, ये वंशवादी पार्टी है आरजेडी की, इसमें हम इसको हम नहीं मानते हैं, और दूसरी बात कह रहे हैं कि वंशवादी पार्टियों को क्यों जिताना, मैं हूं आपके साथ, क्योंकि बीजेपी का कैंपेन ही वही है।
मैं पूरा परिवार है
तो ये दो मुद्दों को लेकर वो तेजस्वी के मामले की हवा निकालना चाहते हैं। ये बड़ी दुखती रग है तेजस्वी की भी, आरजेडी की भी, कि वो उनके ऊपर वंशवाद का इतना गंभीर आरोप है, पिता, माँ, बहन, भाई, छोटी बहन, उसका पति, उसका रिश्तेदार, उसका चाचा, उसके ससुर, मतलब कौन कौन नहीं है। तो मेरा ये कहना है कि इस चीज़ से अगर चुनाव में जाना है तो इस इस चीज़ मतलब कम से कम लोकसभा में कर पाए तो बहुत अच्छा, नहीं तो असेंबली में इस चीज़ से उनको तेजस्वी को बचना होगा।
लेकिन इसमें एक एक चीज़ है कि पिछले आज से चार पाँच साल पहले तक आरजेडी के अंदर ही लड़ाई थी कि किसके हाथ में पावर होगी, लेकिन अब पूरे परिवार ने मान लिया कि तेजस्वी ही नेता है, तो उससे कहीं ना कहीं एक फायदा तेजस्वी को हुआ है। वरना आप पहले तेज प्रताप और कितनी खबरें आती थी मीसा भारती और बहुत सारी सीट्स को लेके वो तलखी, तो वो उन्होंने कम से कम वो चीज़ को सॉल्यूशन
वो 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 इसलिए हुआ पूर्णेंदु, अगर आप आरजेडी के नेताओं से मिले तो उसकी एक इसकी एक क्रोनोलॉजी है, और वो है कि जब तक लालू यादव जेल में थे, लालू यादव का एक्सेस नहीं था परिवार के हर व्यक्ति के पास, क्योंकि कोई एक ही व्यक्ति जाके हफ्ते में एक बार मिल सकता था, तब तक दोनों भाइयों में टसल दिखती थी, तेजस्वी में और तेज में, क्योंकि जबकि उम्र में तेज बड़े हैं, तेजस्वी छोटे हैं, पर आधिकारिक तौर पर कागज़ों में तेजस्वी बड़े हैं। और ये डंके की चोट पे किया उन्होंने ये, जब उसको डिप्टी सीएम बनाया था पहली बार पंद्रह की सरकार, पंद्रह में या सत्रह उन्नीस में, पंद्रह में, तो उन्होंने डंके की चोट पर किया। तेजस्वी की उम्र ज़्यादा दिखा दी ऑफिशियली कागज़ में, और वो छोटा भाई बड़ा भाई बन गया, बड़ा भाई छोटा भाई बन गया। और उसके बाद से लालू यादव जब जेल से बाहर आए और परिवार के साथ रह रहे हैं जब जमानत पे, तो उन्होंने इस चीज़ को सबसे अधिक कंट्रोल किया कि परिवार के अंदर की फूट जो भी है अंदर ही रहे, हम नौ दस लोगों के बीच में बाहर नहीं निकलनी चाहिए।
सर।
आप कुछ बोल रहे थे?
विजय सर, एक सवाल जिस पे आप तीनों लोग फटाफट बता दीजिएगा। जो सर्वे आया सर, उसमें चार सीटें हैं, दो सीटें जेडीयू की हैं, दो सीटें एलजेपी की हैं, जो डेंट होकर आरजेडी को जा रही है और कांग्रेस को किशनगंज मिल रहा है। सवाल ये, क्या जेडीयू डेंट हो रहा है और एलजेपी में डेंट हो रहा है इसलिए बीजेपी इनको कम सीटें देगी, खुद ज़्यादा लड़ेगी? जैसे सर ने बताया, आपने बताया कि बीजेपी की पॉपुलैरिटी इन सबसे कहीं ज़्यादा है, इसलिए बीजेपी ये चाल चल सकती है कि अपनी सीटें बढ़ा ले, एलजेपी इन सबका कम कर दे और उनको राज्यसभा या कहीं विधानसभा में कंपनसेट कर दे।
देखिए, बीजेपी ज़्यादा इस बार बीजेपी अपने सत्रह और सोलह या सत्रह नीतीश को देगी, इसके आसार नहीं दिखते।
हाँ।
क्यों नहीं दिखते कि नीतीश कुमार ने अपने लक्षणों से खुद को बहुत कमज़ोर कर लिया है। नीतीश कुमार ने बार बार इधर जाना उधर जाना, तो आप बार बार उछल कूद करते हैं तो उसे आपकी अपनी जो अपना जो वजन है वो कम होता है। दूसरी बात कि दूसरा जो एलजेपी है उसके अंदर आपस में घमासान है, उन दोनों में ये होड़ मची है चाचा भतीजे में, पशुपति पारस में और ये चिराग पासवान में, कि कौन मोदी जी के ज़्यादा करीब है।
टूट हो चुका है। चिराग पासवान। करीब है।
ये चिराग पासवान अपने को हनुमान बताना चाहते हैं और उनको लगता है कि मैं भी भक्त ही हूँ, तो वो भक्तों की लड़ाई है।
हनुमान है उनके लिए हाँ।
तो बीजेपी का अपर हैंड है, बीजेपी जो चाहेगी जैसे चाहेगी उन लोगों को सेट कर देगी। विपक्ष के साथ बिहार में भी जो सबसे बड़ी दिक्कत है, क्योंकि विपक्ष एक सर्वे ने दिखाया पाँच सीट, इससे विपक्ष जरूर खुश हो सकता हो, हो, हो सकता है, लेकिन विपक्ष के साथ सबसे बड़ी दिक्कत कांग्रेस है।
हम्म। हम्म।
मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि कांग्रेस एक राष्ट्रीय पार्टी है और यदि हम विपक्ष, सब लोग बोलते हैं, प्रधानमंत्री तक बोलते हैं कि विपक्ष मजबूत होना चाहिए, कहने के लिए ही सही, तो लेकिन विपक्ष मजबूत तब तक नहीं हो सकता जब तक कांग्रेस मजबूत नहीं हो।
कहने के लिए
लेकिन कांग्रेस अपनी आदतों से, अपने व्यवहार से, अपनी निष्क्रियता से, अपनी दिशाहीनता से बिहार में बहुत दुर्बल है। और जैसे इन्होंने कहा ना कि 2020 में नीतीश तेजस्वी ने दिखा दिया था, तेजस्वी ने दिखा दिया था, तेजस्वी नीतीश कुमार किसी काम के नहीं रह गए होते अगर कांग्रेस ने तब 70 सीटों पर कांग्रेस लड़ी थी, 70 में अगर वो 35 सीटें भी जीती होती। लेकिन राजीव राहुल गांधी खुद प्रचार करने नहीं गए, दूसरों की तो छोड़ दीजिए, अगर वो सिर्फ 35 सीटें जीती होती तो सरकार तेजस्वी के नेतृत्व में बनती और कांग्रेस और लेफ्ट और जितने हैं वो सब सहयोग करते।
कांग्रेस पार्टी।
बल्कि जो लेफ्ट की पार्टियां थी माले ने वो बहुत अच्छा सीट जितना लड़ा उस हिसाब से ये किया।
माले भारत
और तब भी मैंने एक आर्टिकल लिखा था कि बीजेपी ने, आरजेडी ने बड़ी भारी भूल कर दी जो कांग्रेस जैसी पार्टी को बिहार में 70 सीटें दे दी, क्योंकि मुझे लगता था कि कांग्रेस 70 सीटें लड़ने
हम्म।
ये ये चीज ये चीज यूपी में हुई थी 2017 में, जब उन्होंने कांग्रेस को लगभग शायद 100 सीटें दे दी थी।
लायक ही नहीं है। बिल्कुल। हाँ, दे दी थी।
तो कांग्रेस का स्ट्राइक रेट जो है वो अलायंस में
हाँ
दो सीट का।
खराब रहता है यूपी बिहार दोनों।
बिल्कुल नहीं, इसलिए है कि कांग्रेस के पास कोई बेसिक आधार नहीं है और कांग्रेस के नेता सड़क नहीं दिखते, वो सिर्फ अब जोड़ तोड़ से ऊपर नहीं दिखते। और उस समय प्रधानमंत्री ने जितनी रैलियां की उससे आधी भी राहुल गांधी ने नहीं की, तो उसका असर होता है। आप, आपको तो 70 की 70 सीटों पर घूम जाना चाहिए था, आपके जिम्मे और काम क्या था?
हम्म।
आपके जेब में और क्या कम था?
सुमित सर,
तो यही एक बस दिक्कत है। और इसीलिए अगर कांग्रेस बीजेपी वहाँ पर जीतेगी, मैं कह रहा हूँ लोकसभा चुनाव में भी अगर जीतेगी तो उसमें उसकी अपनी ताकत तो है ही, विपक्ष की जो कांग्रेस की कमजोरी है वो उसके लिए ज़्यादा है। आरजेडी में इस समय तो कमजोरी नहीं दिखती।
एक, एक आपसे बस आखिरी सवाल, क्योंकि टाइम भी हो गया है, बस।
अच्छा अश्विन, एक दो सवाल मैं भी ऐड करूंगा, उसका जवाब भी सर
हाँ, मैं, मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ, एक जो बात चल रही है कि लोकसभा के साथ विधानसभा भी हो सकता है, जिस तरीके से टूट हो रहा है जेडीयू में भी, नहीं बात ऐसी हो रही है कि विधानसभा हो सकता है क्योंकि अभी तक सामंजस्य नहीं बन पाया दोनों पार्टियों के बीच में, और बीजेपी के पास अभी ये मौका है, अगर अभी लड़ लेगी विधानसभा तो वो बहुत आगे निकल जाएगी इन सभी। आपको लगता है एक साथ हो सकता है, ऐसा माहौल दिख रहा है वहाँ पे?
आप भी
मैं भी ऐड कर देता हूँ ताकि आखिरी में सर ही बोले कि ये दो अश्विन का सवाल था, उसमें मैं भी ऐड कर रहा हूँ एक सवाल कि क्या जेडीयू ने अगर बीजेपी से अलायंस किया होगा तो अलायंस से पहले ही कितनी सीटों पे लड़ना है, अब सारी मांडवाली जो है ना वो हो गई होगी, मुझे ऐसा लगता है। वो होने के बाद वो कम सीटें देंगी और उसमें ये होगा, मुझे नहीं लगता नीतीश जो है वो आ, बाद के लिए कुछ बचा के रखा होगा उन्होंने। वो अगर डील हुई या तो फिर वो लोअर हैंड पे पहले से भी एक्सेप्ट कर लिया होगा, भाई इनको होगा कि नहीं आप ठीक है मुझे सीएम की कुर्सी दीजिए मैं कम सीटों पे लड़ूंगा। तो ये चीज़ें पहले हुई होंगी, ये अब नहीं हो रही होंगी।
ये तो इनकी राय थी, इसमें सवाल नहीं था। सवाल आपका था कि क्या असेंबली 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 नहीं सर, मेरी सहमति का क्या मतलब है?
आपने अपनी सहमति है कि नहीं की है सवाल?
नीतीश कुमार और अमित शाह की सहमति होनी चाहिए। <laughs> मैं मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि क्या सरकार मतलब विधानसभा भंग कर देंगे, क्या साथ में चुनाव होंगे, ये आपका सवाल था, है ना?
ये बहुत चर्चा है।
ये आप यही चर्चा है ना। अब बहुत लेट हो गया है। अगर आज भी मान लीजिए नीतीश कुमार नाराज हो जाएं और रिकमेंड कर दे राज्यपाल को कि हाउस डिसॉल्व कर दो, तो भी चुनाव नहीं हो सकते हैं साथ में। चुनाव आयोग को तैयारी में समय लगता है। हम मार्च के महीने में हैं, अगले दस दिन के अंदर लोकसभा चुनाव अनाउंस होने वाले हैं। तो ये मान के चलना कि लोकसभा के साथ बिहार की विधानसभा हो जाएंगे, वो नहीं हो पाएंगे। फिर होंगे तो पाँच, तीन, चार, पाँच महीने के गैप के साथ होंगे। फिर तब हो सकते हैं जब सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में महाराष्ट्र के और हरियाणा के होने, तब शायद वहाँ हो जाए तो हो जाए। कश्मीर के भी होने इस बीच में, जो मेरे पास जानकारी है, इसी सितंबर अक्टूबर के महीने में बारिशों के बाद कश्मीर के चुनाव भी हो सकते हैं। खैर वो नई सरकार तय करेगी। तो ये, ये मेरा कहना है कि बिहार में चुनाव विधानसभा भंग हो रही है नहीं लगता है। ये इंटरेस्टिंग है। मैं फिर से उस बात को आ रहा हूं, मैं चाहूंगा उसी नोट पर इस डिबेट को, इस, इस बातचीत को वो खत्म करना चाहिए कि अभी तक नीतीश कुमार कल प्राइम मिनिस्टर की रैली में मंच पे होंगे नहीं होंगे, ये जेडीयू के नेताओं को भी नहीं पता है। प्राइम मिनिस्टर कल बिहार में है, जो आप कह रहे हैं दो तारीख को बेगूसराय में, बेगूसराय में राकेश सिन्हा साहब ट्वीट कर रहे हैं, बेगूसराय से आते हैं, राज्यसभा के सांसद हैं, और बड़ी खबरें हैं कि इस बार वो लोकसभा लड़ने की तैयारी कर रहे हैं बेगूसराय से।
बेगूसराय। अच्छा।
हाँ बिल्कुल, राकेश सिन्हा, राकेश सिन्हा जी जो हम सबके डिबेट्स में आते रहते हैं शोज़ में, तो वो बेगूसराय से लोकसभा लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। मेरा ये कहना है कि अभी तक जेडीयू के नेताओं को नहीं पता है कि कल सुबह हमको बेगूसराय जाना है कि नहीं जाना है, पटना से बाहर निकलना है कि नहीं निकलना। इस वक्त तक मैं फिर कह रहा हूँ, हो सकता है कि आधे घंटे में फ़ोन आ जाए, चीज़ें ठीक हो जाएं, पर जब प्राइम मिनिस्टर और नीतीश कुमार की पहली रैली संबंध बनने के बाद, गठबंधन बनने के बाद होने वाली है, उस बीच में इतना असमंजस जो है, इसी वजह से अफवाहों का बाजार गर्म है कि क्या फिर से पलटी मारेंगे, क्या विधानसभा डिसॉल्व हो जाएगी, क्या मुख्यमंत्री खुश नहीं है, क्यों कैबिनेट का एक्सपेंशन नहीं हुआ। ये तमाम चीज़ें जो इशारा कर रही हैं कि कुछ मतलब कुछ ऐसी चीज़ है जो स्मूथ नहीं होने दे रही है चीज़ों को।
तो इसी नोट पे ख़त्म करते हैं कि एक महागठबंधन की टूट हो रही महागठबंधन के विधायकों में, दूसरा तेजस्वी की रैली में भीड़ आ रही है, तीसरा कल प्रधानमंत्री की रैली है, चौथा जेडीयू और बीजेपी के बीच में
तेजस्वी की रैली में जो भीड़ आ रही है वो तेजस्वी की वीडियो में दिख रही है।
वीडियो में दिख रही है, पता नहीं ज़मीन पे कितना है, बीजेपी मना कर रही है।
हाँ, ये बीजेपी के बीजेपी मना कर रही है।
और चौथी जो बात है कि क्या जेडीयू और बीजेपी के बीच सब कुछ सही है कि नहीं, ये तो इसका फैसला तो जनता ही करेगी सब कुछ है या ठीक नहीं। तो आज की चर्चा में बस इतना ही, कल मिलते हैं किसी और विषय के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।